किस तरह से हमारा जो है वह उनिभर्स का ओरिजिन हुआ और अर्थ का ओरिजिन हुआ ठीक है न क्लास स्टुडेंट्स कि यहां तक हम लोगों ने देख लिया था कि 500 मिलियन यर्ज आफ्टर दा फॉर्मेशन अफ और्थ अल्मोस्ट फॉर बिलियन यर्ज बैक क्या हो गया हमारा लाइफ का जो है वो फॉर्मेशन हुआ कल का जो व्यूडियो था उसमें हमने क्लास 12 के जियोग्रफी वाले जो बुक है स्टुरी क्लास 11 के वहां का फॉर्स चेप्टर से हमने देखा ओरिजिन आफ इनिवर्स एन ओरिजिन आफ आर्थ ठीक है अब यहां से देखेंगे कि आर्थ के ओरिजिन के बाद जो लाइफ हमारा फॉर्ब हुआ उसको लेकर के कितने सारे जो थेयरीज है और कितनी सारी जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हाइपोथेसिस यानि कलपनाएं हैं और जो भेरियस साइंटिस्ट ने कैसे एक्सप जब हुमन का डिफलेप्मेंट हो चुका था अब यहां से हुमन ने सोचा कि आर्थ के फॉर्मिशन के बाद लाइफ उसके कहां से आया होगा तो पहला कोशन क्या बना कि दिड्लाइफ कम फ्रॉम आउटरी स्पेस लाइफ के आउटरी स्पेस से आया तो इसके आंसर में आउटर स्पेस्ट जाया था ने किसी और प्लानेट या किसी और सोलर सिस्टम किसी और गैलेक्सी से लाइफ हमारे अर्च गया था ओके कुछ जो ग्रीक थिंकर स्थे अर्ली ग्रीक थिंकर्स यूनिट्स ऑफ लाइफ कॉल्ड इस्पोर्ट्स वे ट्रांसफर्ड टू डिफ्रेंट प्लैनेट्स इंक्लूडिंग अर्थ कुछ जो ग्रीक कंट्री के जो फिलोजफर्स थे दार्सिनिक थे उन्होंने कहा कि जो लाइफ है वो इस्पोर्ट्स के फॉर्म में अर्थ पर भी खाना है कि जो रेनी सीजन होता है मुष्रूम अपने आप ग्रू कर जाते हैं या फिर आपका खाना है अगर आपका खाना करना की रखा हुआ है तो whaitt कंडिशन मिलता है COMFORTYBLE CONDION मिलता मुआश्य मिलता है तो वहाँ से वह एक ग्रों कर जाते है लिएי तो इस सोचते थेओं अब उसके बाद किया थी दिय गई पैंस पर में ऐस फेवरट और फर प्र साम एस्ट्रोनॉमर्स नौंस जो स्पेस में जाकर ट्रैफल करते हैं एक आईडिया है सोच है तो उसी सेंट काम करते हैं उनकों पैंस परविया नाम का एक जो है वार उनको बहुत अच्छा इडिया लगते हैं क्या एडिया है कि for a long time it was also believed that life came out of decaying and rotting matter like straw, mud, etc. ठीक है तो यह जो थेरी था यह क्या था theory of spontaneous generation ठीक है तो पैंस पर हमें क्या कहा गया कि life जो है वो बाहर से आए अब spontaneous generation में क्या कहा गया कि जो mud है, straw है इन सबसे जो decaying और rotting matter है इन से life का जो क्या हो गया generation हो गया, create हुआ और इसे कहा गया in spontaneous generation ठीक है उसके बाद क्या हुआ इतने से भी उन लोगों को जो scientist थे उनको मतलब अभी भी उनको जह और कुछ answers नहीं मिले थे तो वो खोज रहे हैं थे तो लूइस पैस्चर जो थे उन्होंने क्या क्या एक बहुत अच्छा experiment किया और experiment करके उन्होंने demonstrate के में दिखाया कि life जो है वो हमेशा pre existing life से ही अप्यार होगा पहले जहां जीवने वहीं पर फिर से नया जीवन आएगा ठीक है जो हम लोग सेल पढ़ेंगे तो सेल थियोरी में हम पढ़ेंगे जो नए सेल बने वह पुराने सेल उससे बने ठीक है उसके बाद क्या बोल रहा है किल्ड येस्ट वाल इन अनदर फ्लास्क ओपेंटू एयर निव लिविंग और गनीज अरोज फ्रॉम किल्ड इस्ट क्या बोल रहा है उन्होंने एक इस्ट्रेलाइस फ्लास्क लिया और उसको उन्होंने क्या किया था कि जो लाइफ दिट नॉट कम फ्रॉम किल्ड से नया और्गनीज पैदा हुआ कि इस्पॉंटेनियस जनेरेशन थीरी वाइज दिस्मिस्ट वन्स एंड फॉर अल इसके बाद जो है जो इस्पॉंटेनियस जनेरेशन की थी वह कतम होगी क्योंकि इससे क्या पता चला कि लाइफ जो आया वह पहले से वहां पे लाइफ प पहले लाइफ से फॉर्स्ट वफ लाइफ कहां से यह उन्हें तो ठैल से एज्ट मरा गएं थ हटा उसको डेकिन इनरीत तो साइंटिस्ट आए और इन्होंने प्रोपूज किया क्या प्रोपूज किया the first form of life could have come from pre-existing non-living organic molecules that is RNA protein etc इन्होंने क्या कहा कि life जो है वो कहां से आया होगा pre-existing non-living organic molecules जो non-living organic molecules है कैसे कि RNA आप कुसका प्रोपूज हम जानते है राइबोस निकलाइक असीड और जो प्रोटीन है इन से हमारा जो है life formation हुआ and that formation of life was preceded by chemical evolution chemical evolution मतलब कुछ molecules बने क्या लिखा हो जेखो that is formation of diverse organic molecules from inorganic constituents जो diverse organic molecules है उनका formation हुआ किसे इन और्गेनिक constituents हमने कल पढ़ा था कि मिथेन है अमोनिया है वाटर भेपर है यह सब प्रेजेंट थे प्रिमिटिव आर्थ में तो अब देखते हैं जरासा कि वहां प्रिमिटिव आर्थ कैसे यह जो इन और्गेनिक से और्गेनिक मॉलीकूल जो है वोपने क्या है थे कंडिशन अन आर्थ रर हाई टेंप्रेचर जो पहला प्रिमिटिव अर्थ था हूं पर क्या था था हूं आते थे पहहां पर और्गेनिक स्टॉम्स मितलब वॉल्कैनों जो है वह इरप्शन होता था भलकुन बाहर आता था तो उससे तरह था कि गैसे बाहर निकलते थे और बहुत ज्यादा हो जाता था रिडियूसिंग आटमोस्फेयर कंटेनिंग च4 डाट इस मिठेन एनेज़ की अमोनिया इट्सेक्ट और अर्थ के अटमोस्फेयर में क्या था अमोनिया और मिठेन प्रेजिंट था इसके अलावब और फी कैसे थे कार्बन डेयाकसाइड होगा हाइड्रोजन होगा और आपक 153 में S.L.Miller, Stanley Miller ने एक अमेरिकन साइंटिस्त उन्होंने क्या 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 लाबरेटरी में यहीं सेम कंडिशन उन्होंने बनाया क्या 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 वी क्रियेटिड इलेक्रिक डिश्चार्ज इन अ क्लोउस फ्लास कंटेनिंग CH4 अधिस मिठेन, H2 हाइट्रोजन नहीं अमोनि सेंटिकेट तो जो प्रिमिटिव अर्थ का कंडिशन था वही कंडिशन सर एसल मिलर ने 1953 में जो एक अमेरिकन साइंटिस्त उन्होंने उसे क्रियेट किया एक फ्लास के अंदर और क्या किया ही अब्जर्ब फॉर्मेशन ऑफ एमिनो असिट्स और उन्होंने जब यह सब्सक्रीक मौलेकुल ऑच जिसे हम कहते हैं एसे एमिनेशिट से प्रोटीन बनेगा उस नियू और ढीह बनेगत तो जब S.L. Miller ने ऐसे एक्सपरिमेंट कर लिया कि आमिनो एसीड बन रहा है तो दूसरे लोगों ने भी ऐसे एक्सपरिमेंट किया और उन्होंने क्या देखा कि formation of sugar जो sugar molecules है वह भी बना nitrogen के basis बने ठीक है यह सारे molecules उस chemical एक्सपरिमेंट में बने जो कि क्या है और गेनिक molecules है और वह एक living organism के body मिलते हैं analysis of meteorite content also revealed similar compounds indicated that similar process are occurring elsewhere in space जो meteorites आते हैं हम लोगों ने कल पढ़ा था कि asteroid belts हैं comments हैं और different stars के जो particles है वो तूट के जब और surface में आते हैं तो उन्हें हम meteorites कहते हैं जब यह meteorites को ले करके laboratory में इनका proper experiment किया गया इनको observe किया गया तो देखा गया कि उनमें भी ऐसे ही कम को जो है और inorganic और organic चीज़े मिल रही है with this limited evidence the first part of the conjectured story that is chemical evolution was more or less accepted तो यहां से क्या पता चला कि जो अर्थ के condition थे उस condition में किसी तरह से chemical reactions हुए और organic molecules का formation हुए इन organic molecules से organic molecules का formation हो और इसी को हमने कहा chemical evolution ठीक है अब आगे देखते हैं we have no idea about how the first self replicating metabolic capsule of life arose क्या बोल रहे हैं कि अभी तक हमारे पास कोई idea नहीं है कि कैसे पहला जो self replicating metabolic capsule of life मतलब self replicating मतलब खुद से अपने जैसा ही एक नया कुछ बनाने का जो एक process है वैसा कुछ जो है एक identity या वैसा कुछ जो है एक life का form अभी तक कैसे अरोज हुआ इसका हमें idea नहीं है लेकिन यहां से क्या हमको पता चल रहा है कि the first non-cellular forms of life could have originated 3 billion years back क्या पता चल रहा है कि जो non-cellular forms of life है वो 3 billion years back formation हो गया होगा they would have been giant molecules और वो क्या हो सकते हैं बड़े बड़े molecules होंगे किसके RNA के protein के और किसके polysaccharides मतलब जो carbohydrate के molecules हैं वो सब भी हो सकते हैं तो इस तरह से जो है कि पहला जो है life का जो formation कीज़े हैं वो आई ठीक है अब यहां पर क्या है कि यह giant molecules और यह देखिए हमारे पास एक डायाग्राम है जो मिलर सर का experiment था एसल मिलर का 1953 में जो एक अमेरिकन साइंटिस्ट थे उन्होंने ऐसा एक primitive और टाइब कर्डिशन क्रियेट के था लैबर्टरी देखो वहां पर जो आपका एक राउंड से पर स्ट्रक्चर है वहां पर रहने क्या डाला हुआ है अमोनिया है मिथेन है एक टूओ वाटर भेपर है और हाइड्रोजन गयस है और इलेक्ट्रोड के मदद थे वहां पर स्पार्क तिस्चार्ज हो रहा है मतलब टेंपरेचर 800 डिग्री संटिकर तक राइच किया गया है उसके बाद पूरा आप वहां पर देखिए सेटप पॉसिबल ऑरिजिनेट तिल अब टू थाउजन मिलियन एर्स अको मतलब किसी तरह से जो है कि आपका जो है नौन सेलूलर फॉर्म ओफ लाइफ तो क्रियेट हो गया लेकिन जो हमारा सेलूलर फॉर्म ओफ लाइफ है वो उसके बारे में क्या कहा जा रहा है कि तू हंड़े इस बिलियन इर्स का जो है गैपिंग हमारा लगा ठीक है तिस बेयर प्रोरबली सिंगल सेल्स जहा कहा गया यह जो पहला बना होगा वो सिंगल सेल्स होंगे और लाइफ फ्रमस वेर इन वाटर इन्वार्मेंट ओनली और लाइफ फ्रमस कहां क्रियेट हुए जो हमारा वहां create हो गया ठीक है this version of a biogenesis that is the first form of life arose slowly through evolutionary forces from non-living molecules is accepted by misery क्या बोल रहे है यह जो theory आई कि इन और्गेनिक से और्गेनिक molecules बने और वहां से दिये cellular form of life हम को मिला यह जो बायोजेनिस की theory है इस theory को majority लोगों ने accept कर लिया कि हाँ यह हो सकता है क्योंकि एक्सपरिमेंटिली प्रूब्ट है आपके आखों के सामने एक्सपरिमेंट हो रहा है और और और्गेनिक मॉलेकूस बन रहे ही इन और्गेनिक मॉलेकूस अब यहां कुछ बोलने के पास खास रहा नहीं थीक है तो उन्होंने इसको मान लिया कि हाँ ऐसा हो सकता है however once formed how the first cellular forms of life could have evolved into the complex biodiversity of today is the fascinating story that will be discussed first pillar तो यहां पर क्या बूल रहा है कि first cellular form तो आया लेकिन first cellular form के आने के बाद यह जो हमारा आज की date में जो हमको huge एक complex biodiversity वाला जो एक अर्थ दिखता है अर्थ का atmosphere या बाइस फिर आफ कर लो जितने भी life forms आपको दिखती जितने भी यह बार डैवर्श दिखता है यह कैसे create होगा यह बड़ा ही क्या है fascinating story मतलब आप अगर इसको पढ़ेंगे जानेंगे समझेंगे तो बहुत ही मज़ा आएगा और बहुत ही अच्छा लगेगा ठीक है class ठीक है students तो यहां तक जो है यह हमारा अभी भी introduction चल रहा था कि हमारा first जो cell है वो कैसे create हुआ होगा मतलब मानके चलिए पहला जो basic primitive cell है आदी cell जिसको कह सकते है सबसे पहला cell जो create हुआ होगा वो कैसे create हुआ होगा ठीक है यह हमको पता चल गया यह जो है वो कैसे create हुआ होगा अब यहां से हम इस chapter को आगे लेके नहीं चलेंगे यहां इसको हम रोप देंगे यह अब आपको बाद में पढ़ने को मिलेगा ठीक है अब हम लोग पस यह जानना था हम लोगों को कि किस तरह से हमारा पहला जो cell था वो create हुआ पहला जो life form था solar life form वो हमारे earth पे आ गया अब इसके बाद हम क्या देखेंगे और क्या जानेंगे यहां से आगे जो है जो हमारा cell create हुआ उस cell का development कैसे हुआ उस cell में जो है क्या क्या दूसरे और्गनल्स प्रेजेंट है उन सब का काम क्या है मतलब यह आपका geography और biology का एक mixture था अब यहां से हम देखेंगे हम जानेंगे अपना biology वाला section जो पहला chapter हम लोग जो कर डिसकस करें हैं वो होगा हमारा cell okay class students enjoy करेंगे इस video को को problem हो comment section में पूछ लेंगे इसको हम लोग डिसकस करें ओके और कल से हम लोग का फिर से वापर चलेंगे तहां thank you and have a nice